जय श्री krishna. Yogananda ji कहते हैं कि यदि आप अपने ध्यान को अंतर्मुखी करें तो आत्मा की आनंदमयी किरणों की अनुभूति की जा सकती है। अपने मन को भीतर के अदृश्य और अगोचर साम्राज्य में विचारों के सुंदर दृश्य का आनंद लेने का प्रशिक्षण देकर इन अनुभूतियों को प्राप्त किया जा सकता है, क्योंकि सुख को केवल सुंदर वस्त्रों, साफ सुथरे घरों, स्वादिष्ट प्रतिभोजों और मुलायम गद्दों और विलासिता में न खोजें। ये आपके सुख को वस्तु परकता की बहिर्मुखी सलाखों के पीछे कैद कर लेंगे। योगानंद जी बताते हैं कि ईश्वर मुझे जो कुछ भी देते हैं मैं उसे सम्मान देता हूँ, परंतु जब वह नहीं रहता तो मैं इसकी कमी कभी अनुभव नहीं करता। एक बार किसी ने मुझे एक बहुत कीमती पहनावा दिया, एक सुंदर कोट और हैट। तब मेरी चिंता आरंभ हो गई। मुझे इसके फट ना जाने और गंदा ना हो जाने की चिंता करनी पड़ती थी। इसने मुझे बेचैन कर दिया। तो मैंने कहा, हे प्रभु, आपने मुझे यह परेशानी क्यों दी? एक दिन मुझे यहाँ लॉस एंजलिस के ट्रिनिटी हॉल में प्रवचन देना था। जब मैं हॉल में पहुँचा और अपना कोट उतारना शुरू किया तो ईश्वर ने मुझे बताया कि जेबों से अपना सामान निकाल लो। तो मैंने ऐसा ही किया। प्रवचन के बाद जब मैं सामान घर में वापस आया तो वहाँ कोट गायब था। मैं क्रोधित था, परंतु किसी ने कहा, चिंता ना करें, हम आपको एक और कोट ले देंगे। तभी मैंने उत्तर दिया कि मैं इसलिए क्रोधित नहीं हूँ कि मैंने अपना कोट खो दिया, बल्कि मैं इसलिए क्रोधित हूँ कि जो कोई भी उसे ले गया है वह इस टोपी को क्यों नहीं ले गया जो उस कोट से मेल खाती है। तो योगानंद जी कहते हैं कि अपनी भावनाओं को अपने मन पर शासन मत करने दें। यदि आप हर समय अपने वस्त्रों या दूसरी संपत्ति के लिए अनावश्यक रूप से परेशान होते रहते हैं तो आप सुखी कैसे रह सकते हैं? स्वच्छ वस्त्रों को पहने और फिर उन्हें भूल जाएं। अपने घर को साफ करें और फिर इसे भी भूल जाएं। आप सुख के लिए बाहरी स्थितियों पर जितना अधिक निर्भर रहते हैं उतना ही कम सुख अनुभव करेंगे। यदि आप सोचते हैं कि आप ईश्वर की विस्मृति में सुख पूर्वक रह सकते हैं तो यह आपकी भूल है, क्योंकि आप अकेलेपन में बार बार चीत्कार कर उठेंगे जब तक कि आप यह अनुभव नहीं कर लेते कि ईश्वर ही सर्वे सर्वा हैं, विश्व में केवल एकमात्र सत्य। आपकी रचना उनके प्रतिबिंब के रूप में हुई है। आप किसी भी वस्तु में चिरस्थायी प्रसन्नता प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि ईश्वर के अतिरिक्त कुछ भी पूर्ण नहीं है।
ईश्वर के साथ संपर्क करने में मैं जिस विशुद्ध आनंद को पाता हूँ उसे शब्दों में वर्णन नहीं किया जा सकता। योगानंद जी कहते हैं कि मैं रात और दिन आनंद की स्थिति में रहता हूँ। वह आनंद ही ईश्वर हैं। उनको जानने का अर्थ है अपने सभी दुखों की अंत्येष्टि करना। वे नहीं चाहते कि आप उदासीन और चिड़चिड़े बने। यह ईश्वर के प्रति सही धारणा नहीं है और ना ही यह उन्हें प्रसन्न करने का तरीका है। स्वयं प्रसन्न हुए बिना आप उन्हें पा नहीं सकते। आप जितने अधिक प्रसन्न होंगे उनके साथ आप उतना ही अधिक अंतर संपर्क कर पाएंगे। जो उन्हें जानते हैं वे सदा प्रसन्न रहते हैं, क्योंकि ईश्वर स्वयं आनंद हैं।